मेरना मज़े है और भी मैं स्वागत आप सभी का मेरे चैनल में सो मैं एक वेबसाइट डिजाइन कर रहा हूं रियाल इस्टेट की तो यह देख रहे हैं अभी खाली है कुछ भी नहीं है यहां पे ठीकिना तो यह इसका डेस्बोर्ड है सबसे पहले मुझे प्लैगिंग इस्टॉल करना है जैसे कि आप सभी जानते हैं मैं ज्यादा तर सी पैनल से काम करता हूं और फ्लगिंग इस्टॉल करता हूं तो आपको आपको के सी पैनल में इतनी सारी वेबसाइट नहीं दिखाई देगी आपको बहुत ही लाइस है तो मैं डारेक्ट भी यहां से डिलीट कर सकता हूं I don't require this okay तो अभी मैं क्या करूँगा मुझे जो requirement जिस plugging की वो मैं यहां पर upload करूँगा मैं upload में जाऊंगा झाल के वा WORKरूश जो मैं अचमृ घॉन कर सकता हूं I झाल झाल तो मुझे जरुत पढ़ेगी इलिमेंटर की मैंने इलिमेंटर ले लिया है क्योंकि उसकी जरुत पढ़ने वाली है मुझे अब इसके अलाबा भी मुझे एक दो प्लागिंग की जरुत पढ़ेगी इलिमेंटर की जरुत पढ़ेगी यह भी ले लिया मैंने फिलाल अब इसमें से और मैं जो योश्वन्त बोलो हाँ हुआ क्या तुम्हारा कल का काम हाँ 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 और मुझे जरूत पड़ीगी होसीन डवलू पी होसीन एक्स्ट्रा प्लगेंगी तो मैंने यह भी ले लिया तो मैंने Elementor Pro लिया है Elementor Kit की साइज जरूत ना पड़े लेट्स चेक और तो दो प्लगिंग की तो आपको जरूत जरूत पड़ने वाली है एक है Elementor Pro और एक दूसरा उसीन डवलूपी तो आपके पास Pro वर्जन नहीं है तो आप नॉर्मल वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है अब मैं C-Panel में अपने बापिस जाओंगा और प्लगिंग के अंदर यह तीनों अपलोड हो चुके होंगे यहां ग्रीन दिखा रहा है अपलोड हो चुके तो राइट क्लिक करके इसे एक्स्टेट कर लीजे आप और यह है यह भी एक्स्टेट कर लीजे आप ठीक है यह है यह यह भी एक्स्टेट कर लीजे आप ठीक है तो यह तीनों प्लगिंग्स आपने ले लिये हैं ठीक है आपको एक-दो-तीन प्लगिंग की और जुरूत पड़ेगी वहां पर भी हो जाएगा आपका काम कोई प्रॉलम नहीं तो आप चले यह अपने बापिस डैसबोर्ड में तो यह मेरा डैसबोर्ड है जैसे कि कुछ नहीं है अभी तो अभी मैं चले जाओंगा यहां पर सबसे पहले तो प्लगिंग गाफा झाल पड़ेगी और जेन एक्स्टा की भी ज़रूत पड़ेगी है न तो यह दोनों तो मैंने कर दिया है अप्रापिवे glance now अभी मुझे जरुत पढ़ेगी है inverto element की ठीक है न तो उसकी जरुत elementors की जब भी elementor आप pro यूज करते हैं तो वो elementor pro अपने यूज नहीं करता अपने आप नहीं चलता उसकी लिए जरुत पढ़ती elementor की तो यहाँ पे नया करना पढ़ेगा elementor free वाला भी download करना पढ़ेगा तभी elementor pro काम करता है ठीक है तो यह लिया मैंने elementor तो यह page builder होता है मैं अधिक साधिक bus idc में ही बनाने की कोसिस करता हूँ actually आपको बहुत सारे page builders आने चाहिए अगर आज आप freelance designer, developer और you know, काम करना चाहते है तो आपको बहुत सारे plugins का knowledge होना चाहिए और वो आज आता है अलग से सीखने की जरूत नहीं काम करते करते ही आएगा तो मैंने इसे कर दिया activate यहाँ पे कुछ भी करने की जरूत नहीं बंद कर देंगे आप तो भी चलेगा तो यह हो गया अभी हम जाएंगे का पे अपनी theme में ठीक है यहाँ पे जाएंगे तो आप theme में जाएंगे तो आपको यहाँ पे theme मिलेगी बहुत सारी जिसकी जुरूत है नहीं हमें तो यहाँ पे हम अपनी एक अलग से theme ले लेंगे add new upload और यह ocene wp यह सब आपको बहुत अच्छी theme है यह उन्होंने latest अभी change भी किया है कुछ अपनी जो default theme है न उसमें तो मैं ocene wp यहाँ पे install कर लिया है और यहाँ पे दिख रहा है आपको यह so you can activate it तो यह मैंने activate किया अभी यहाँ पे skip कर दीजे इस सब चीज की जरूत नहीं है आपको और यहाँ से direct भी आप जाएंगे तो भी चलेगा एक common सी बात बता देता हूं कि अगर आप यहाँ पे जाएंगे c panel में फिर से अप लेवल रिलोड तो यह जो plugging की जरूत नहीं न जो install कर दीजे यहाँ डिलीट कर दीजे आप skip कर दीजे आप अफ लोड करिए यह theme भी है न अभी हमने वो theme ले लिये न हमें यह सब चीज की जरूत नहीं है खाली रखी अच्छा रहता है अपना server जगा भी रहती है तो यह हो गया अपना काम तो अभी theme में क्या करूँगा चलिए बापस आते हैं तो यहाँ पर डालनी ocnwp theme तो यह आ चुकी है जब भी ocnwp आप theme डालते हैं तो उसकी कुछ connected plugins जरूर आते हैं तो आप देखोगे ocnwp यह बोल रहा है ocnestra install करिए तो मैंने बोला yes you can install तो यह यहाँ पर आता है मैंने बोला update और यह हो गया update चलो चेक करते हैं अगर हुआ तो ठीक है हो गया यह इतना ही काम था आपका अभी आपने कर लिया अपना आधे ज्यादा काम तो don't worry अभी मैं क्या करूँगा आपको फिर से मैं मैंने theme install कर लिया है plugging में जाऊँगा तो मैं confuse ना करना नहीं चाहता तो अब याद रखने हैं अपने पास तीनी दो ही plugging अगर मैं देखूँ तो एक ocnestra है और एक यह है elementor pro kid मैं अभी download नहीं किया है रखा है लेकिन activate नहीं किया है ना मैंने इसका कोई लेन देना नहीं leisure delete भी कर देता हूँ ताकि आप confuse ना हूँ तो यह देखो तीन plugging है तो इसको एक क्यों बोलता हूँ elementor pro आपके पास नहीं तो elementor से भी काम हो जाएगा ठीक है ना तो यह ocnestra और यह ocnestra भी free of cost अपने आप download होता है तो कोई problem नहीं अब यह है कि यहां पर theme का काम है आपके पास theme या template होना चाहिए whether आपने कहीं से purchase किया है या क्या लेकिन उसका होना के लिए जरूरी है अगर purchase करते हैं theme तो आप यह लाइस license भी होता है तो यह थोड़ी दर के लिए यह privacy page यह simple simple page है इसी को थोड़ी से चलिए आप यहाँ पर edit कर लीजिए यह कुछ भी introduction आप बंद कर सकते हैं तो यह देखिए simple page है लेकिन इसकी हमें कोछ जरूरत नहीं है क्योंकि हम अपना खुद का page design करेंगे तो आप चाहो तो यहां से पूरा data delete कर सकते हो पूरा मनदब control करके चाहो तो आप वहां से directly delete करके फिर आ सकते हो तो मैं इससे delete करना चाहता हूँ which is really easy मैंने delete किया तो कोई प्रॉस नहीं है privacy pages भी आप चाहो तो delete कर दो बाद में खुद बना लो कोई हो नहीं है तो yellow यह भी मैंने apply किया तो now I don't have any pages मेर पास तीन plugging है दो plugging है और एक भी pages नहीं है तो add new pages करता हूँ मैं यहाँ पे so like add new pages तो it is home write down the home here and आप यहाँ पे करना क्या है हर बार आपको मैं बताता हूँ आपको करना यह page attributes में यहाँ पे जाके full build ठीक है न उसके बाद आपको क्या करना है यह header में जाके disable कर देना है यहाँ पे header में भी disable कर दीजे आप क्योंकि आपको कुछ नीचे यहाँ पे enable करना है second में header में इसको करना transparent फिर title में जाके disable कर दीजे breadcrumbs को भी disable कर दीजे footer को भी disable कर दीजे तो इस प्रकार से अभी देखिए हमारे पास कुछ नहीं है न और यह element रोग दिख रही है और यह हमारा home page अभी हमने बना इधर कुछ लिखने की जरूत नहीं है इसको कर दीजे save और publish ठीक है न अभी आप फिर से भी जाएंगे न अपने dashboard में तो यहाँ पर दे तो यह आगया कस्टमाइज है न अब यहाँ पर चले आई आई आप कस्टमाइज में देख लिए जिए कहीं header होगा ठीक है यह दिखेगा आपको header ठीक है न तो यह जर्नल पर क्लिक किया तो यह दिखरी header border bottom इसको भी remove कर दीजे तो यह मैंने remove कर दिया कोई problem नहीं है अब यहाँ पर गया हमें अब यह logo है तो मैं अभी logo डालूंगा तो यहाँ पर logo आ जाएगा तो अभी logo है नहीं तो मैं बाद में यह create करके डालने आ लाँ अभी जो भी है यही लिखर है ने दीजे जो ठीक है तो यह कर दिया हमने publish तो अभी यह देखरो खाली pages है मेरे पास मतलब overall मेरे पास अभी अगर मैं देखू तो मेरा यह देखिए pages 100% आपको blank मिलेगा यह pages ऐसा है न यह home page नहीं है अभी जब मैं home page मैंने बना ही लिया है तो मैं क्या करूँगा अभी यहाँ पर जाओंगा reading में reading मेरे home page को मैं main page बना लूँगा home page को main page है यह अभी blog लिखा नहीं है मैंने बाद में select करूँगा इसको मैंने कर दिया save तो अभी आप देखेंगे हमारी site कैसी दिखेगी यह देखिए कुछ भी नहीं है जीरो है अब हम यहां से काम करना चालू करेंगे ठीक है तो मैं जाओंगा यहां पर templates में और elementors में यह सब दिख रहे हैं आपको है न जर्नल बहुत सारी चीज़े मिलती है आपको तो आप यहां पे काम कर सकते हैं आप एक plugging और install करिए appearance एक plugging और install करिए install new और इधर कर दिए inverter आपको यह भी install करना पड़ेगा यहां पर तो यह भी inverter भी ले लिजे आपको एक्चली inverter elements क्या होगा यह हमको page creation के लिए templates के लिए थोड़ी सी help करता है इस पर कुछ ready made चीज़े भी होती है ready made pages होते हैं जो already मैंने कई बार डिजाइन किया है आप पिछली बार में कहीं पर जाके चेक कर सकते हैं तो यह देखो इलिमेंटर भी हो गया हमारे पास ठीक है न इलिमेंटर प्रो यह और इनवर्टो भी हो गया अब मैं जाओंगा तो यहां पर दिखता है यह यह welcome और templates kid है और यह freekid और install kid जो already install AH कर चुके है और दीखती है अगर मैं इस पर आया हूं तो लेक्मी चेक तो यह देखो यह folder मिल दुखता है यहाँ पर क्लिक करेंगे क्लिक करके चलिए आई आप डेक्स्टॉप पे थोड़ी देर के लिए आप जहां पर रखें वहाँ चलिए आए मैं आप अपनी क्लाइंट्स लेस्ट के अंदर जाना चाहता हूं और यह मेरा फोल्डर उसका मैंने जो यूज करना है न उसका तो आप एक बार एक्स्टेट करके भी चेक कर लिए इसे भी आप हाँ यह ऐसा होना चाहिए ठीक है न अब यह अगर यह इस्टॉल हो गया तो बहुत अच्छा है और नहीं हुआ तो फिर बहुत देखा जाएगा अब यह बोलता है इस्टॉलेशन के लिए यह कुछ प्लगिंग की जरुरत है इसे ठीक है तो यहां पर गया हमें तो यह यह अब बोल रहाएगी सब प्लगिंग स्टॉल होंगे कौन सा स्टिकी होल्डर इफेक्ट्स इलिमेंटर इलिमेंटर डिफाल्ट कलर स्केम और यह तो एक्चुली क्या होता है कि यह दोनों-तीनों चीजे यह भी है इसका फायदा है क्या यह दोनों-तीनों चीजे अगर आपक तो यह सक्सेस्फुल इस्टॉल हो गया है क्लोज इदेपेंड और इंटरनेट स्पीट तो फियो सी लॉडव टेंपलेट्स आर देयर इन इस सेक्शन कुछ भी नहीं है अभी मैं क्या करूंगा कि जाओंगा पेजस में इधर पर हमने एक पेजस बनाया था मगर इसके पहल तो आए हो यह एक दूपली केट्व कयह एक करने आपको यह एक तो गलु कलर का मटलू टीफञेट्र प्लाइं करने दिल्टा है इसथ स्थित्ल है हमें क्या दूपलिकेटंगरों तो दूसरे कोई plugins भी ले सकते हो, मगर हमेशा, क्योंकि मैं जल्दी में रहता हूँ, तो मैं हमेशा जो चीज यूज किया है, मैं वही फट से यूज कर लेता हूँ, तो यह होगे duplicate क्यों किया, मैंने बता रहा हूँ इस पेज में, तो क्यों किया, मैं बता रहा हूँ, मैं तो यह देखिए, मैंने किया, इसको quick edit करूँगा, मैं service, service किया, update किया, फिर यह इसको भी quick edit, contact, contact us कर लो, इसको भी update कर दो, और quick edit, और contact us कर लो, यह हो गया gallery, गैलरी कर लो इसे, ठीक है न, और एक कर लो video gallery, इसको आज कल यह ज़्यादा है, फोटोज एंड वीडियो, ऐसे लुखते हैं, गैलरी के इलावा photos, और यहां पे videos, तो किसी को photos देखना है, quick edits में photos, photos करेगा वो, update, और यहां पे करेगा, videos है न, quick edit करेगा, videos, तो, तो यह दो पांच pages बना लिया है न, लेकिन अभी हम काम करेंगे, अपने home page में, ठीक है न, तो यहां पे जैसे ही मैं करूँगा, यहां पे आपको कुछ नहीं दिख रहा है अभी, इसको refresh कर लो तो इक बर में, तो यह home दिख रहा है आपको, तो इसको करीए आप edit पहले, जैसे आप edit करोगे, तो आपको यहां पे जाएगा edit विट इलिमेंटर, और यहां पे जाएगे तो यहां पे पहुंच गया मैं, इसे थोड़ी सा और कम कर लिजे, हमें इसे कम जरूत पड़ेगी अभी, तो यहां पे देखे, इसकेंड नमबर का पोर्शन पढ़ रहा है, आपको जिसमें फोल्डर बना, तो यहां पे जाएंगे तो my templates, अब यहां पे क्या है कि हमारी जो template थी, वो यहां पे आना चीए सारी, जो हमने इंपोर्ट की न, तो अगर software अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, तो template यहां पे आ जाया करती है, तो मैं क्या करूँगा, तो template यहां पे कैसे आएगी, अगर मैं यहां पे जाऊंगा, तो आपको दिखेगा, यह template, यह देखो, यह view, यह दिखे, यह template है, तो अब इसमें देखना है, आपको कि एक home है, home 2 है यहां पे, फिर home 3 है, तो इसे बहुत सारे home pages मिलेंगे, तो इसमें यह है कि आपको कैसा home page ची है, यह आपके ऊपर है, तो suppose मुझे जो home page ची है, मैं चाहता हूँ, वो insert यह वाला हो, एक चीज याद रखना पड़ेगा आपको, कि कभी-कभी कोई-कोई page import नहीं होता है, तो उसका reason भी है, मैंने एक-दू वीडियों बताया है, कि आपको memory limit अपडेट करनी पड़ेगी, वो एक-दू जगह से, वो करना पड़ेगा, तो फिर upload हो जाता है, और अगर नहीं भी होता है, कुछ problem आती है, तो आपको इसकी jensen file होती है, अगर जो purchase की आपने, तो आप jensen file के थू भी import कर सकते हैं, तो यह आपकी internet की speed के उपर है, कि कितना time लगता है, मगर एक बड़ी वो होती, कि जैसे यह page में ने import किया न, यह पूरा render होने के बाद, पूरा import होने के बाद पता चलता है, कि import हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो इस प्रकार की wordpress की बहुत सारी themes आती है, templates आती है, आप उसका use कर सकते हो, तो वाँ भाई मुवारक हो, यह page हमारा आचुका है, यह आप देख रहे हैं, यह देखे हैं, प्रॉपर यह, यह यह देखे हैं, सारी चाहिज़े हैं न, तो यह आगया हमारा pages, अब इस pages को हमको करना होगा, update, तो update कैसे करेंगे आप, जो भी आपके पर वीडियो हैं, या फिर जो भी चीज़ हैं, आप वहाँ पर इसमें, इंपोर्ट कर सकते हैं, तो आप सबसे पहले तो यह देखेंगे, अगर आपको लगता है, यहाँ पर slider होना चाहिए कुछ है, बड़ा सा और फोटो से आना जाना चाहिए, तो उसके लिए आपको यहाँ पर slider लेना होगा, आप plus button करके यहाँ पर भी slider ले सकते हुए का लगस है, जैसे मैं नहीं यह किया, तो यहाँ पर गया, तो यह देखो, यह दिख रहा है, आप इसको just drag कर दीजे slider को यहाँ पर, तो यह देखेंगे, यह आ जाएगा, अब यह यह यहाँ पर आ गया, तो फिर इसकी height किती होने थी है, विर्थ किती होने चाहिए, यह देख रहे हैं, तो आपके अनुसार यह height भिर्थ ले सकते हो, इसकी एक सबसे अच्छी चीज़ है, आप style में जाएए, अक्सर में बताते ही रहता हूँ, यह content rights, यह तो ठीक है, अगर यह देखिए, तो आपको अगर arrow चाहिए है, dots चाहिए है, अगर ऐसा है, नीचे dots आ रहे हैं, arrow चाहिए, arrow and dots जोनों चाहिए, तो यहां से आप ठीक कर सकते हैं, autoplay चाहिए है, कितनी speed होना चाहिए, speed कम जादा करनी है, तो आप यहां से कर सकते हैं, यह सारी चीज़े, तो यह एक बहुत अच्छी है, यहां से आप एक फोटो भी डाल सकते हैं, अलग से चाहिए, तो अब यह हुई बात, तो यहां पर आप right click करोगे, edit, तो आपको यह देखना यह मिलेगा, लेकिन आप जब यहां पर right click करोगे, edit, तो आपको यह मिलेगा, तो यहां पर आपको लेना भुल विर्थ, क्योंकि मुझे space नहीं चाहिए, drop down करके no gap, तो यह देखिए full, कैसा हुआ, यह जो professional बना था ना, ठीक हो, ऐसी हो गया, तो आजकल ऐसा fashion है कि slider के पर एक बड़ी image डाल दिया करते हैं लोग, तो आप ऐसा कर सकते हो, है ना, stretch भी कर दो, आप थोड़ी सा, और भी fit हो जाएगा, तो इसको कर दिया है, suppose मैंने update, अब update होने के बाद, जब मैं यहां पर जाऊंगा, तो पुझे मिलेगा, यह, कैसा, यह slider का यह, यह, यह detail मिलेगा, तो आप यहां पर कुछ डाल सकते हैं, अब आपको यहां पर लेनी हैं सामने वाले की images, कौनसी images हैं, और वो update करना है, लेकिन वो update करने के पहले, मैं थोड़ी सा यहां पर वो काम करूँगा, कि, यह map डाल सकता हूँ मैं, और यह address डाल सकता हूँ मैं, तो इसके लिए मैं आपको next video में बताऊँगा, फिलाल मैं आपको एक और edit करना, क्योंकि वो easy काम है, तो मैं यहां पर जाता हूँ, और refresh करूँगा, तो मेरी side यह आ चुकी है कि नहीं, आपको यहां पर update करना होगा, तो आपको दिखेगा, यह side हमारी, आचुकी है पूरी है, तो यह banner होगे, तीन banners आएंगे यहां पर, उसके यह बंगलो की photos आएगे, फिर यह photos आएगे, फिर यह photos आएगे, अब यह एक page में आपको और upload करके बता देता हूँ, ताकि आपको easy हो जाएगा, यहां पर गया म यह services है न, तो आप इसको services को भी edit कर लीजे, फायदा क्या होगा, कि यह सब चीज नहीं करनी पड़ी आपको यहां पर, आप डारेक्ट जाएंगे, इसमें, ठीक है, इसके बाद जाएंगे, यहां पर click करेंगे, तो you can find this, तो अभी क्या चीए है मुझे, बताइए, अभी म review हो गया, about us हो गया, यह देखिए, services है न, तो इसको कर ली जाप insert, और फिर देखिए, इसका है, तो मैं contact us का page भी आपको create करके दे दूँगा, तो easily है, तो बोलेंगे, आप सर, यह type templates कितने रुपे की मिलती है, तो यह कभी आपको जाना होगा, हर समय अलग-अलग rated रहते ह हैं इसके, तो मैं तो हमेशा क्योंकि बड़ा license लेके रखता हूँ, क्योंकि मेरे बहुत सारे काम रहते हैं, लेकिन आपको लगता है कि यह template, mostly 1,000, 2,000, 3,000, 8,000, एतने रुपीज की रहती है, यह, कुछ करना नहीं पड़ता हूँ, और अगर आप सोचते हैं, कि आप सामन कर दीजेगा, सायद मैं help कर लूँ, तो यह basically चीज हो गई, अब उनको आप में से इसको जो data नहीं चाहिए, आप delete कर दीजेगे, जैसे pricing वर आइजिंग के उनको कोई लेना देना नहीं है, तो हाँ, उनका pricing वगर के हैं, लेकिन बंगलो के pricing हैं, तो फिर यह हो गई, architects यह स services हो गया, तो आप देख, एक बार आपको यह check कर लेना कि यह सब proper है की नहीं, इसका actually header और footer भी होता है, लेकिन मैं header और footer अभी नहीं डाल रहा हूँ, तो मैंने की update, तो इस प्रकार से कर सकते हैं, आप सारे pages बना सकते हैं इसके, और यह आपकी काम करेगी properly, तो जैसे मै मैंने update किया, तो यह page तो चलू हो ही गया होगा, let's do exit, मैं actually ऐसी situation आना चाहता था कि आपको कोई page upload ना हो, अगर है न, जैसे कोई pages upload में problem आ रही हो, तो जाए सही है, फिर भी यहाँ पे चलिए, मैं एक बार फिर से कोसिस करता हूँ, कभी-कभी contact page नहीं आता है, तो third में ग box किते हैं महलो, add templates के हैं और यह box किता है, inverter का, अभी इसका plugging नहीं होता है, ऐसा कोई बड़ा वाला, तो यह free kit, तो इसी में install kit में अंदर ही आ गया हमें, सबसे bottom पे जो आप जाएंगे, तो यह देखिए contact है, तो let's insert the contact number, अब यह देखिए project है, कुछ भी हो जाए, किसी भी company का कुछ काम करते हैं आप, तो project जरूरी है, है ना, तो अभी मैं क्या करूँगा, एक project को भी insert करूँगा, यह contact us insert हो गया है, let's check कि whether यह आया है कि नहीं, map वगरा, तो मैं यहाँ पर जाओंगा, तो यह देखिए map आया ह आप edit करके यह, edit google map, you can put your number, name, address है, तो आप जाओंगे न, तो आप यहाँ पर देख लिजे, लो नावला का जो दिखता है, न, यह, तो आप यहाँ से जाके देख लिजे, और आपको जो map वगरा दिखता है न, proper, तो आप उसके google map का address भी डाल सकते हैं, तो जैसे यह लो नावला महराष्ट में इतना ही डाल के लिखा देता है, आपको ठीक है, पिलाल, तो मैंने यह लिया, तो बाकी चीज़ एडिटेबल होती है, actually मेरे वीडियो जो देखते हैं लोग, वो already थोड़ी सा जानकारी रखने वाले देखते होंगे, already आप लोग इतने intelligent जीनियस हैं कि आपको यह सब चीज़ आती होगी भी, यह, यहाँ पर जाता हूँ मैं, तो आप जूम कैसे, यहाँ से थोड़ी सा जूम करके छोड़ सकते हैं, हलका सा, यह, तो यह रहता है यहाँ से, यहाँ पर जाएंगे आप स्टाइल में, आपको बहुत सारी चीज़ मिलेगी, जैसे यह, दिख रहा है आपको, क्या black and white वाइट वागेरा करना है, क्या, या पर जाएंगे तो लेट्स गो टू टू दा पेज़े सेक्शन, पेज़े जिए पर बना रहा हूं बताता हूं, तो माल पेज़े में जो है ना, अभी हमने बनाया ना, सर्वेज, वीडियो, और यहाँ तो इसी में से आप किसी को भी डूपलिकेट कर लेजे, या फिर यह द and you can add it here, after edit you can click on the elementor again, अब यह elementor की लिखिया तो यह देखिया आ गया, यहाँ पे फिर same projects वाला, अगर आप हो गया ना, मतलब मैं तो चाहरा था एक पेज ना हो, क्योंकि तभी मैं उसकी details आपको बता सकता था, तो mostly आप मैं जो वीडियो बनाता हूं, वो यही है, wordpress के तो, actually मैं, तो मैं कोई wordpress design company में काम नहीं करता हूं, मैं खुद कही काम करता हूं, freelance wordpress designer, और जब भी कुछ अच्छी चीज़े मिलती हैं, या easy चीज़े मिलती हैं, तो मैं जुरूर share करता हूं, बहुत अच्छा career है, आप इसमें बहुत सारा growth कर सकते हैं, मगर काम चालू कर हैं, तो तभी आप आगे बढ़ पाएंगे, तो यह मैंने इसका project page भी upload कर लिया है, है ना, तो इसको मैं कर सकता हूं, हमारे कोई अगर आपके 2-3 projects हैं, तो देखो आप यहां पे डाल सकते हैं, है ना, कि आपके कितने projects हैं, तो यह देखें, यहां से click करके वो planning में, construction में, हैं, आप यह segregate कर सकते हैं, तो यह उन्हें पुब्लिच किया, project information, तो यह सारी चीज़े हुई, इस परकार से यह theme complete हो जाएगी, और बस content डालना बचेगा, तो इस परकार से आपको वर्डप्रेस की design और designing वगरा कर सकते हैं, आपको अगर इसे related और ज्यादा वीडियो चा बोलान रही है, thank you so much.